जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपका देश के राज्यों के मुख्य समाचार today breaking news की एक और खास और ताजा वीडियो में। तो आज की बेहद ही बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है, चीन में कोरोना से मचा हड़कंप, अमेरिका में भी बढ़े मामले। तो वहीं इधर भारत में भी नई लहर का अलर्ट, एक साल बाद पहले जैसे ही फिर बन रहे हैं हालात। जी हाँ, इसी के चलते आज रात से पूरे भारत में लगेगा लॉकडाउन, हो सकता है बड़ा ऐलान जारी हुए जारी हुए नए और कड़े नियम लगाने के आदेश। स्वास्थ्य मंत्रालय ने भी कहा सभी राज्य रहे तैयार, अस्पतालों में शुरू कर दें मॉक ड्रिल, कर दें तैयारी। दोस्तों बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है, चीन में कोरोना महामारी से हड़कंप के बाद दुनिया के कई देशों में यहाँ पर कोरोना के मामले फिर से बढ़ने लगे हैं। इसके चलते भारत में भी कोरोना की चौथी लहर की आहट होने लगी है। इसके चलते modi सरकार ने इधर यहाँ पर चौथी लहर को लेकर देशवासियों को चेता दिया है। तो जानेंगे दोस्तों कहाँ कहाँ लॉकडाउन लगेगा इस वीडियो में, आखिरकार क्या विशेषज्ञों की राय है, क्या फिर से यहाँ पर देश के किस किस राज्य में लॉकडाउन हो सकता है, आज रात से पूरे भारत में कहाँ कहाँ लॉकडाउन लगेगा इस वीडियो में जानने वाले हैं। और वहीं इधर 26 दिसंबर से इस राज्य में बंद होने जा रहे हैं सरकारी स्कूल, शिक्षा विभाग ने जारी कर दिया है निर्देश। साथ ही साथ बढ़ते कोरोना के बीच बड़ी खबर modi सरकार दे रही है पांच पांच लाख रुपए का फायदा। तो दोस्तों अगर आप भी यहाँ पर पांच पांच लाख रुपए का फायदा लेना चाहते हैं, modi सरकार यहाँ पर कोरोना के बीच एक बड़ा ऐलान कर दिया है। आखिरकार किन किन लोगों को यह फायदा मिलेगा जानेंगे थोड़ी ही देर में। साथ ही साथ पेट्रोल, डीजल, सोना, चांदी, पीएम किसान, स्कूल, कॉलेज, राशन वितरण, पैन कार्ड, आधार कार्ड के साथ साथ आपके रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ी और फायदे की काम की सभी खबरें बताने वाले हैं। तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम भाई और बहनों, स्वागत करते हैं आपका आज के मुख्य समाचार today breaking news today's headlines के एक और मुख्य और खास वीडियो में। दोस्तों आज की सभी बड़ी खबरों में बिल्कुल अंतिम तक बने रहिएगा, क्योंकि हर एक खबर आपके काम की और फायदे की है। तो दरअसल आज की सबसे पहली बेहद ही बड़ी खबर, pm modi की राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ अहम बैठक, हो सकता है बड़ा फैसला, देश में आज रात से बंद होने जा रही है पंद्रह चीजें, लागू हो सकते हैं दस नए नियम। तो दोस्तों कौन कौन सी चीजें बंद होने वाली हैं, पंद्रह चीजों का ऐलान आज रात यहां पर हो सकता है। इसकी थोड़ी देर में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, इसीलिए गुजारिश है वीडियो को अंतिम तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ अगली बड़ी खबर, नए साल पर लोन लेना पड़ेगा महंगा, घर बनवाने वालों की टूटेगी कमर, आरबीआई ने ब्याज दरों में कर दिया है इजाफा। तो दोस्तों अगर आप भी यहाँ पर नए साल पर लोन लेने की सोच रहे हैं तो यहाँ पर सरकार जो है आपको यहाँ पर बड़ा झटका देने वाली है। तो कितने रुपए तक लोन महंगा होगा इसकी वीडियो में संपूर्ण जान के जानेंगे। साथ ही साथ इधर एक और बड़ी खबर, बैंकों को लेकर बड़ा ऐलान, नए साल के पहले ही महीने में बैंक इतने दिन होने जा रहे हैं बंद, तुरंत निपटा लें फटाफट से जरूरी काम, निकाल लें पैसा। दोस्तों अगर आपका बैंकों से जुड़ा कोई जरूरी काम काज है तो नए साल पर यहाँ पर कुल मिला के इतने दिन बैंक बंद होने वाले हैं। आखिरकार कहाँ कहाँ कितने दिनों तक बैंकों में छुट्टी रहेगी, हर एक खबर थोड़ी देर में बताएंगे। साथ ही साथ modi सरकार बांट रही है सस्ते दामों में एलईडी बल्ब, घर में लगाते ही सस्ता आएगा बिजली का बिल, जानिए कहां मिलेगा इस ये फायदा। दरअसल अगर आपका बिजली का बिल बेहद ही हर महीने का ज्यादा आता है तो अब आप अपने घरों में सरकार जो है एक एलईडी बल्ब बांट रही है, जिसे लगा लगाकर आप अपना बिजली का बिल हर महीने का कम कर सकते हैं। तो कौन सी yojna के तहत यह फायदा मिलेगा, कहाँ ये एलईडी बल्ब मिल रहे हैं, थोड़ी देर में जानेंगे।
और इधर पैन कार्ड धारकों के लिए आई बड़ी अपडेट, आयकर विभाग ने कर दिया है नया नियम लागू। अगर करेंगे यह गलती तो अब जाना पड़ेगा छह महीने तक जेल। दोस्तों, अगर आपके पास भी आधार कार्ड, पैन कार्ड दोनों में से कोई भी है तो आपके लिए एक नया नियम इन दोनों पर ही लागू हो चुका है। जान लीजिएगा, वरना बड़ा नुकसान होगा। और वहीं इधर सरकार ने कैंसर पीड़ितों के लिए कर दिया है तगड़ा ऐलान, अब हर महीने मिलेंगे इतने इतने हजार रुपए। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने यहाँ पर देश भर के जितने भी कैंसर पीड़ित हैं उनके लिए कुछ ऐलान किए हैं। आखिरकार कितने रुपए modi सरकार इन कैंसर पीड़ितों को देने वाली है, कैसे मिलेगा फायदा, इसकी संपूर्ण जानकारी बताएंगे। अगली बड़ी खबर, आम जनता को लगा एक और महंगाई का बड़ा झटका, आज से महंगा हो गया है दूध, लागू हो गई है नई कीमतें, जानिए कहाँ कहाँ हुई है महंगाई। तो दोस्तों, पैकेट वाला जो दूध होता है वो यहाँ पर कंपनियों की ओर से इजाफा कर दिया गया है। इसकी कीमतें आखिरकार कितने रुपए तक बढ़ी हैं, ताजा रेट थोड़ी देर में जानेंगे। और वहीं इधर किसान भाइयों के लिए आई बुरी खबर, टमाटर हो गया भयंकर सस्ता, मजदूरी भी निकालना हुआ मुश्किल। आखिरकार क्या ताजा कीमतें चल रही हैं, इसकी भी संपूर्ण जानकारी थोड़ी देर में बताने वाले हैं। साथ ही साथ स्कूल, कॉलेज, बस, बाजार, ट्रेन समेत अगर आप भी यहाँ पर बेरोजगार घर पर ऐसे ही बैठे हैं तो आपके लिए यहाँ पर बैंकों में नौकरियां निकल चुकी हैं, जिसमें अगर आप दसवीं भी पास होते हैं तो नौकरी मिल सकती है। कहाँ पर ये नौकरियां निकली हैं, किन किन बैंकों में, जानने के लिए वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए। तो आइए संपूर्ण खबरें, मुख्य समाचार एक एक करके जानते हैं। गुजारिश है उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से नीचे सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए और बेल की घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। साथ ही दोस्तों, यारों मित्रों के साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा और प्यारा सा छोटा सा लाइक जरूर करें। तो भाइयों और बहनों, आज की बड़ी खबर, पुराने एक हजार रुपए के नोट को लेकर आरबीआई का बड़ा ऐलान। अगर आपके पास भी है एक हजार रुपए का नोट तो एक जनवरी से लागू होने जा रहा है ये बड़ा बदलाव। जी हाँ दोस्तों, एक हजार रुपए का जो पुराना नोट था आपको मालूम ही होगा कि वो यहाँ पर सरकार ने आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को बंद कर दिया था। लेकिन दोस्तों, इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है, केंद्र सरकार जल्द ही देश भर में एक बार फिर से नोट शुरू कर सकती है, ऐसी खबर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, इसको लेकर सोशल मीडिया पर यहाँ पर काफी ज्यादा बयानबाजी चल रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि एक हजार रुपए का पुराना नोट सरकार शुरू कर सकती है। लेकिन दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको भी किसी ने ये बात बताई है तो आप इसके चक्कर में ना पड़िए, क्योंकि ये दोस्तों यहाँ पर पूरी तरीके से गलत है। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर आपके पास में दो हज़ार रुपये का नोट है तो दो हज़ार रुपये का नोट इस समय मार्केट में बहुत ही कम दिख रहा है। ऐसे में दो हज़ार रुपये का नोट जो है सरकार ने इस समय छपाई बंद कर दी है, तो हो सकता है आने वाले दिनों में सरकार दो हज़ार रुपये के नोट को वापस भी कर सकती है। साथ ही अगली बड़ी खबर, कई देशों में बढ़ रहे कोरोना के मामले बीच modi सरकार ने देशवासियों को दी चेतावनी, कहा रहे सतर्क, pm modi ने किया है यह साथ ही बड़ा ऐलान। जी हाँ दोस्तों, दुनिया के कई देशों में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामलों के बीच modi सरकार सतर्क हो गई है। देश के सभी राज्यों को अलर्ट रहने के निर्देश दे दिए गए हैं। इधर pm modi ने भी राज्यों को साथ ही लोगों को चेताया है, कहा फिर से अलर्ट हो जाएं क्योंकि कोरोना महामारी फिर से लौट रही है। दोस्तों, क्योंकि modi सरकार की ओर से कहा गया है कि लोगों से मास्क पहनने का आग्रह भी किया गया है। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने बैठक में अध्यक्षता करते हुए कहा है सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से कि यहाँ पर मास्क लगाना अनिवार्य किया जाए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कोरोना से अलर्ट भी रहें। साथ ही साथ हमारे देश के स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को कहा है कि मॉक ड्रिल भी अस्पतालों में की जाए, यानी कि तैयारियां कैसी हैं अस्पतालों में, अगर कोरोना की चौथी लहर आई तो यहाँ पर कैसा यहाँ पर माहौल होगा, उससे निपटने के लिए सभी निर्देश जारी कर दिए गए हैं। तो आप कहीं भी रह रहे हैं पहले से ही सतर्क जरूर रहें। वहीं अगली बड़ी खबर, पैन कार्ड धारकों की फिर से आई सामत, अगर कर रहे हैं यह गलती तो होगा बड़ा नुकसान, हो सकती है छह महीने की जेल। दरअसल दोस्तों, अगर आप पैन कार्ड धारक हैं तो बता दीजिए भाई और बहनों, पैन कार्ड धारकों के लिए अभी अभी आयकर विभाग ने कहा है अगर आप एक से ज़्यादा पैन कार्ड रख रहे हैं तो अब आपको जेल जाना पड़ सकता है। कई लोग ये छोटी सी गलती करते हैं और उनको यहाँ पर बाद में पछताना पड़ता है। तो अगर आपके पास में पैन कार्ड एक से ज़्यादा है तो आप भी पहले से ही अपना जो एक से ज़्यादा पैन कार्ड है उन्हें सरेंडर कर दीजिए, वरना छः महीने की जेल हो सकती है और दस हज़ार रुपये का जुर्माना लग सकता है। साथ ही अगली बड़ी खबर, बेहद ही बड़ा ऐलान, अभी अभी दूध की कीमतों में हुआ इजाफा, इतने रुपए तक महंगा हो गया है दूध, जानिए ताज़ा कीमतें। दरअसल महंगाई की मार आम जनता परेशान हो चुकी है, मुसीबतें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। पेट्रोल डीजल तो महंगा हो ही रहा है, अब इधर यहाँ पर आम जनता के लिए दूध की कीमतों में भी इजाफा हो गया है। बता दीजिए मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में सांची कंपनी का दूध एक बार फिर से महंगा हो गया है। जी हाँ, नए साल से शुरू होने से पहले ही आम आदमी की जेब पर झटका लगा है। मध्य प्रदेश में अब सांची का दूध दो रुपये प्रति लीटर के हिसाब से महंगा हो गया है। तो दोस्तों ये ताज़ा रेट है, अब आपको यहाँ पर जो है दो रुपये प्रति लीटर के हिसाब से दूध महंगा मिलेगा। मतलब दोस्तों अभी तक बत्तीस रुपये में या फिर कहीं कहीं इकतीस रुपये में भी मिल जाता था, लेकिन अब आपको यहाँ पर दो रुपये महंगा मतलब कि तैंतीस रुपये में मिलेगा। साथ ही अगली बड़ी खबर, सरकार ने कैंसर पीड़ितों के लिए किया तगड़ा ऐलान, अब हर महीने मिलेंगे ढाई ढाई हजार रुपए। जी हाँ, modi सरकार ने अपने पहले कार्यकाल में आयुष्मान yojna का आरंभ किया था, तो वहीं यहाँ वहीं यहाँ पर गरीबों को लेकर भी कई बड़े ऐलान किए थे, जिसमें से सरकार की ओर से यहाँ पर जितने भी कैंसर पीड़ित हैं उनके लिए अभी अभी खबर आ रही है कि सरकार ने इसी yojna के तहत सभी कैंसर पीड़ितों को प्रति माह ढाई ढाई हजार रुपए का देने का ऐलान किया है। तो दोस्तों ये आर्थिक सहायता सरकार ने जो देने का ऐलान किया है ये एक बहुत ही सराहनीय कदम है, जो कि कैंसर पीड़ित जितने भी हमारे देश के लोग हैं उनको यहाँ पर सरकार जो है ये ढाई हजार रुपये मासिक पेंशन देने वाली है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो लोगों को लगा झटका, नए साल में लोन लेना पड़ेगा महंगा, आरबीआई ने ब्याज दरों में कर दिया है इजाफा। जी हां, आरबीआई ने पिछली पांच बार से रेपो रेट को लगातार बढ़ाते ही जा रही है। इसके चलते जो लोग भी अपने घर बनवाने के लिए बैंकों से लोन लेने जा रहे हैं उनको बड़े झटके लग रहे हैं। भाई और बहनों, बता दीजिए कि आरबीआई की ओर से यहाँ पर छह दशमलव दो पाँच फीसदी तक पहुंचा दिया गया है आर रेपो रेट। बता दीजिए मई 2022 में रेपो रेट चार दशमलव तीन फीसदी था, जो कि अब यहाँ पर छह दशमलव दो फीसदी पर पहुंच गया है। मतलब अब आप, अगर आप घर बनवाने के लिए यहाँ पर लोन लेने बैंकों में जाते हैं तो आपको ज़्यादा पैसे चुकाने होंगे, ज़्यादा लोन आपको वापस करना पड़ेगा। इसी बीच नेक्स्ट बड़ी खबर की बात करें तो एक और बड़ा अपडेट, दरअसल महंगाई के बीच इन राज्यों में स्कूल हुए बंद, शिक्षा विभाग ने किया बड़ा ऐलान, सरकारी स्कूलों पर जारी हुआ नया आदेश। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दीजिए कि शिक्षा विभाग की ओर से अभी अभी बड़ी खबर आ रही है। बिहार के शिक्षा विभाग की ओर से बिहार में बढ़ती तेजी से ठंड के बीच एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है। दोस्तों बता दीजिए कि बिहार में तेजी से बढ़ रही ठंड को देखते हुए छब्बीस दिसंबर से सभी सरकारी स्कूलों को यहाँ पर बंद करने के आदेश जारी हो चुके हैं। आपको बता दीजिए कि बिहार में इन दिनों हड़ कपा देने वाली ठंड पड़ रही है। इसके चलते लोगों को इस कड़कड़ाती ठंड के बीच घर से बाहर निकलना भी दूभर हो गया है। इसी ठंड को देखते हुए शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी सरकारी स्कूलों को छब्बीस से लेकर इकतीस दिसंबर तक बंद करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। ठंड और घने कोहरे का प्रकोप देखते हुए रेलवे की ओर से भी कई ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। दरअसल दोस्तों, घने कोहरे के कारण कई ट्रेनों के परिचालन पर ब्रेक लग गया है, तो वहीं रेलवे ने अभी अभी अड़तालीस ट्रेनें और रद्द कर दी हैं।